पाइल्स यानि बवासीर एक दर्दनाक और तकलीफ देह बीमारी एक ऐसी बीमारी जिसे बताने में भी शर्म और हिच के चाहट महसूस हो खराब से खराब हालत बना देते हैं बवासीर, फिशर, फिस्तिूला जैसे रोग पाइल्स एक बहुत ही गंभीर बीमारी हो सकती है अगर उसका समय पर सही इलाज ना किया जाए तो ये बीमारी आपको शरीर के साथ साथ मानसिक तोर पर भी परिशान कर सकती है इसलिए अगर किसी को भी लंबे समय से कब्ज या पेट की समस्या है या पाइल्स के लक्षण नजर आने लगे हैं या फिर खूनी बवासीर, बादी बवासीर, फिशर, फिस्टूला किसी भी तरह की समस्या है तो वो स्क्रीन पर दिये नंबरों पर कॉल कर सकता है और अपने रोग का उपचार जान सकता है पाइल्स के शुरुवाती लक्षणों को गंभीरता से न लेना आपके लिए आगे चल कर एक दर्दनाक और तकलीफ दायक रोग बन सकता है और नौबत ऑपरेशन तक की आ सकती है इसी लिए समय रहते बवासीर यानि पाइल्स का इलाज शुरू कर दें ताकि जिन्दगी की भाग दौड में बवासीर जैसी गंभीर बीमारी रुकावट न बने ये पाइल्स की दिक्कत अचानक से सामने नहीं आती है ये रोग युवाओं में बिगरते लाइफस्टाइल गलत खान पान गलत आदतों जादा स्ट्रेस लेना या कई बार अधिक दवाओं का सेवन करना ऐसे कई कारणों की वज़ा से हो सकता है और बढ़ती उमर में पाइल्स होना स्वाभाविक है क्योंकि बढ़ती उमर के साथ साथ पाचन तंत्र भी कमजोर होने लगता है खाया पीया आसानी से पच नहीं पाता, रक्त वाहिकायें कमजोर हो जाती है, पेल्विक फ्लोर की जो मांस पेशिया हैं वो वीक होने लगत आतों की गती धीमी हो जाती है प्रोजेस्टेरोन हार्मोन का इस तर बढ़ जाता है जिससे कब्ज हो सकता है कब्ज के कारण मलत्यागने में दिक्त होती है और जोर लगाना पड़ता है जो पाइल्स का कारण बन सकता है इसलिए अगर कोई भी किसी भी उमर में किसी भी कारण से पाइल्स की समस्या से परिशान है बवासीर की वज़े से मानसिक परिशानी जहल रहा है या किसी को अपनी परिशानी नहीं बता पा रहा है तो आपको अब घबराने या दर्द सेहने की कोई जरूरत नहीं क्योंकि अब आप बड़ी ही आसानी से अपने पाइल्स रोग का घर बैठे कर सकते हैं वो भी सिर्फ एक फोन कॉल की मदद से तो बस स्क्रीन पर दिये नंबरों पर कॉल करें और जानें कि पाइल्स की बिमारी से कैसे आराम पा सकते हैं अगर आपको बवासीर की दिक्कत लंबे समय से परिशान कर रही है तो आपको जरूरत है एक ऐसे इलाज की जो आपकी बिमारी के मूल कारणों पर काम करे आपके शरीर को अंदर से ठीक करे तो ऐसा इलाज संभव है सिर्फ और सिर्फ आयूर्वेद चिकित्सा में आयूर्वेद विज्ञान के काबिल और अनुभवी सीनियर डॉक्टरों की टीम ने आधुनिक्तम रीसर्च फॉर्मूले से तयार किया है पावासीर का सही और असरदार इलाज जिसका नाम है पाइल्स उप्चार जिसे तयार किया गया है कई बहुमूल्य और गुणकारी जड़ी बूटियों के मिश्रण से ये दवा बवासीर बीमारी के मूल कारणों पर काम करती है और इस दवा का निरंतर प्रयोग आपको ब्लीडिंग और नॉन ब्लीडिंग पाइल्स जैसी गंभीर बीमारी में आराम दिला सकता है तो देर न करें अभी कॉल करें और घर बैठे अपने पास मंगवाएं पाइल्स उपचार दोस्तों पाइल्स उपचार इस ऐरुवेदिक दवा का इस्तेमाल अब तक कई लोग कर चुके हैं और काफी लोगों को इस दवा से आराम भी मिला है अगर आप पाइल्स की शुरुवाती स्टेज पर हैं या काफी समय से इस बिमारी से परिशान हैं तो आप एक बार इस दवा का इस्तेमाल जरूर करके देखें हो सकता है कि इस टोटल क्योर फॉर्मूले से तयार दवा से आपको आराम मिल जाए हम ऐसा दवा बिलकुल भी नहीं करेंगे कि पाइल्स उपचार दवा से आपकी पाइल्स बिलकुल ठीक हो सकती है क्योंकि हर इंसान के शरीर की तासीर अलग होती है उनकी लाइफ स्टाइल उनका आहार विहार, हेल्थ हिस्ट्री बहुत कुछ निर्भर करता है इसलिए अगर आप इस दवा को मंगवाते हैं तो आप अपनी पूरी जानकारी अवश्य दें हो सकता है इस दवा के साथ आपको कुछ अन्य दवाओं का कॉम्बिनेशन भी दिया जाए चलिए आपको एक ऐसे इंसान से मिलवाते हैं जो बवासीर की दिक्कत से बहुत जादा परेशान था और जब उसने पाइल सुपचार दवा का इस्तेमाल किया तो उसे कैसा रिजर्ट मिला? आईए देखते हैं राजीव जो कि अभी काफी यंग है जवानी में ही उन्हें बवासीर का रोग अपना शिकार बना चुका है शौच के समय दर्द होना, चेहर पर बैटते वक्त दर्द होना, चलने में परेशानी, रोज-रोज की इन दिक्कतों से उनकी रातों की नीद खराब हो चुकी थी आईए उन ही से जानते हैं उनकी परेशानियों के बारे में और कैसे उन्होंने इस बीमारी का इलाज कराया और फिर एक दिन शोच करते समय मुझे खून नजर आया आप यकीन वानेगा मेरी हालत उस समय पूरी खराब हो चुकी थी मुझे डाउट होने लगा कि कहीं मुझे पाइल्स तो नहीं अपनी इस समस्या के बारे में मैं किसी को भी बता नहीं पा रहा था फिर थोड़ी सी हिम्मद जुटा कर मैंने अपने एक दोस्त को बताया उसने कहा कि ये दिक्कत मेरे पापा को भी हुई थी और उन्होंने उस समय ये दवा मंगाई और लेना शुरू कर दिया इस दवा को लेने से उनको काफी अराम मिला तो उसकी बात सुनकर मैंने भी ये दवा मंगा ली और इस्तेमाल करना शुरू कर दिया इतना जल्दी तो असर नहीं दिखा पर मैं दवा लेता रहा कुछ समय बाद मेरी पाइल्स की तकलीफ में काफी सुधार आने लगा और आज आलम ये है कि मुझे शोच करते वक्त कोई दिकत कोई परिशानी नहीं होती और मैंड भी एकदम टेंशन फ्री हो चुका है आम तोर पर पाइल्स दो प्रकार की होती है एक ब्लीडिंग और दूसरी नॉन ब्लीडिंग ब्लीडिंग केस में तो लोग इसे जल्दी पहचान लेते हैं लेकिन नॉन ब्लीडिंग जल्दी पकड़ में नहीं आती ऐसे में जो लोग इस तरह की पाइल्स से संक्रमित रहते हैं वो इसका इलाज नहीं करवाते मेरे हिसाब से ये उनकी सबसे बड़ी गलती होती है क्योंकि आप इलाज ना करवा कर एक बड़ी बीमारी की तरफ बढ़ रहे होते हैं पाइल्स जैसी बीमारी जब बड़ी हो जाती है तो normally इसे surgery या फिर laser treatment के जरीए ठीक करने की कोशिश की जाती है मैंने ऐसे कई लोग देखे हैं जिने पाइल्स था और जब वो रोग बड़ा हुआ तब उन्हें समझ में आया कि उनसे कितनी बड़ी भूल हो गई है इसलिए मैं उन सभी लोगों को सलाह दिना चाहूंगा जो पाइल्स की दिक्कत से परिशान है आप सब लोग समय रहते पाइल्स का सही इलाज करवा लें नहीं तो बाद में operation तक की नौबत आ सकती है जी हाँ, operation के जंजट से खुद को बचाईए और समय रहते bleeding और no bleeding piles दोनों का इलाज करवाईए वो भी घर बैठे, call करें और piles उपचार को अपने पास मंगवाएं piles उपचार के इस kit में आपको तीन अलग-अलग आश्रदियां मिलती है इसमें मौजूद है powder जो 20 से भी ज्यादा खास आयूरवेधिक और शदियों के इस्तमाल से बनाया गया है दूसरा है इसमें capsule जो प्राकृतिक जड़ी बूटियों के मिश्रन से तयार किया गया है और अंत में इसमें आता है ये oil जिसे बनाया गया है खास formula से पाइल्स उप्चार है आपके लिए कॉल मिलाएं और घर बैठे अपने पास मंगवाएं आयूरवेधिक और शदियों से तयार पाइल्स उप्चार किट लंबे समय से चल रही गैस और कब्स की दिक्कत कब बादी बवा सीर की दिक्कत बन गई मुझे पता ही नहीं चला उठने में बैठने में चलने फिरने में यहां तक के घर का कोई काम भी मैं नहीं कर पाती थी उपर वाले से हर वक्त दूआ करती थी इस गंदी बिमारी से मुझे निजाद मिल जाए आज उपर वाले का ही रहम और करम है जो मुझे यह दवा मिली तीन हफ़ते हो चुके हैं मुझे दवा खाते हुए, अब बवासीर के दर्द में पहले से अराम है, रोज दवा खा रही हूं मैं, इंशालला मुझे पूरा यकीन है, इस बीमारी से मुझे जल्दी निजाद मिल सकती है बादी बवासीर या खूनी बवासीर कोई भी बवासीर, घर बैठे बवासीर जैसी खतरनाग बीमारी का इलाज पा सकते हैं, पाइल्स उप्चार के जरिये अभी कॉल करें और एक्सपर्ट आयोरवेदिक डॉक्टरों की टीम से बात करके अपने पास मंगवाएं आधुनिक फॉर्मिले से तयार पाइल्स उप्चार आयोरवेदिक के बवासीर जैसी बीमारी से जितनी जल्दी दूर हो सकें, उतना ही अच्छा है ये बीमारी ना सिर्फ शरीर को तकलीव देती है बलकि मानसिक हालात को भी खराब कर देती है आपके काम पर, आपकी रोजमर्या की दिंचरिया पर इस बीमारी का कितना बुरा असर पड़ता है ये उनसे पूछे जिनका काम ही सारा सारा दिन बैठ कर करना होता है और ऐसे ल यंकर दर्द होता था, 8-8 गंटे ड्राइविंग करनी परती थी, लेकिन मैं सीट पे बैठ ही नी पाता था, दर्द की वज़े से, इसकी वज़े से मेरे काम का इतना नुकसान हुआ है न, वो मैं ही जानता हूँ, लेकिन शुकर है इस दवाई को बनाने वालोगा, जिसकी वज़े से काम पे आ पाया, अब मेरा पेट भी एकदम खुल के साफ होता है, और 8-10 गंटे गाड़ी मज़े से चला लेता हूँ, कोई दर्द नहीं, कोई परिशानी नहीं तकलीफ तब तक तकलीफ है, जब तक उसका उपचार नहीं, अगर आपको भी पायल्स की तकलीफ है, तो शर्माई नहीं, स्क्रीन पर दिख रहें नमबरों पर कॉल करें, और आज ही अपने पास मंगवाएं, पायल्स उपचार पायल्स के लिए ये दवा असरदार तो है, वो इसलिए, क्योंकि इसे मैं खुद इस्तेमाल कर रहा हूँ, पायल्स की वज़ा से बहुत ज़्यादा दिक्कत चाल लई थी, कि क्या बता हूँ, एक तो मेरे गुटनों में दर्द, उपर से मुझे बार बार मोशन जाना पड करता था, क्योंकि पेड़ी खुल कर साफ नहीं होता था, बड़ा परशान हो गया था इस विमारी से, एक जगा से ट्रीडमेंट भी कराया, लेकिन कोई खास अराम नहीं मिला, फिर जब मेरे बेटे ने ये दवा, ओनलैन मगवाई, इसको लेने से कुछ दिन बार ही मुझे अराम आने लगा, और अब इस दवा को मैं रोज लेता हूँ, इस दवा से मुझे कोई दिक्कत या परशानी नहीं है, अगर आप अभी भी किसी चमतकार का इंतजार कर रहे हैं, कि आपकी पाइल्स की विमारी अपने आप ठीक हो जाएगी, तो ये आपकी गलत फैमी है दो ये अभी भी वक्त है, स्क्रीन पर दिये नंबरों पर कॉल मिलाएं, मेरी माने तो पाइल्स उपचार का सेवन एक बार जरूर करके देखें, हो सकता है कि जिस तकलीफ या दर्द से आप गुजर रहे हैं, उसमें आपको आराम मिल जाए, तो देर न करें, अपनी बीमारी क पढ़ने ना दें.